अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं हीना और वेलकम है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। जैसे कि आप लोग टाइटल और थंबनेल देखकर समझ ही गए होंगे कि आज के इस वीडियो में मैं आपको तीन ऐसी होम रेमेडीज़ शेयर करने वाली हूं जिससे गर्भ धारण करने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएंगे। आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ जो होम रेमेडी शेयर कर रही हूँ ये दोनों हस्बैंड वाइफ के लिए है। याद रखिए, जब भी आप कंसीव करने के लिए ट्राई करते हैं तो किसी एक में ही कमी नहीं होती। जैसे बहुत से लोग दोष देते हैं कि महिलाओं में कमी हो सकती है या किसी पुरुष में कमी हो सकती है। जब भी आप ट्राई कर रहे हैं बच्चे के लिए तो दोनों हस्बैंड वाइफ को प्रिपेयर होना चाहिए और अपनी बॉडी को रेडी करना चाहिए। उसी के रिलेटेड मैं आज इस वीडियो में आपको कुछ इन्फॉर्मेशन देने वाली हूँ, कुछ ऐसी होम रेमेडीज़ देने वाली हूँ दोनों हस्बैंड वाइफ को, ताकि प्रेगनेंसी के चांसेस और भी बढ़ सके। आजकल हमारे देश में इनफर्टिलिटी का रेट काफ़ी बढ़ रहा है। दस में से सात आठ महिलाएं इनफर्टिलिटी फेस कर रही हैं बैड लाइफस्टाइल की वजह से, और स्ट्रेसफुल और मेट्रो सिटीज़ में तो ये केसेस और भी बढ़ रहे हैं। तो इन्हीं को कम करने के लिए हम आप लोगों के लिए वीडियोस बनाते हैं ताकि हम आपको बेस्ट नॉलेज प्रोवाइड कर सके जिससे आपको कंसीव करने में हेल्प मिले। वीडियो अगर आपको थोड़ा सा भी पसंद आए तो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। सबसे पहली जो होम रेमेडी है जो महिलाओं को यूज़ करनी चाहिए यानी फीमेल्स को यूज़ करनी चाहिए वो है दालचीनी, जिसको सिनेमन भी कहा जाता है। हमारे इंडियन किचन में ये स्पाइस हर खाने में यूज़ होता है और हर इंडियन किचन में आपको सिनेमन यानी दालचीनी मिलेगा। ये बहुत ही कम दामों पे मिलती है। ये खाने का स्वाद बढ़ाने के साथ साथ आपकी फर्टिलिटी को भी बढ़ाने में हेल्प करती है। ये एक पावर हाउस है एंटीऑक्सीडेंट का। आपकी ओवरीज को ये नेचुरली स्टिमुलेट करती है। जिन महिलाओं के अंदर अंडे नहीं बन रहे या अंडे टाइम पे फूटते नहीं हैं या किसी को पीसीओडी पीसीओएस का प्रॉब्लम है तो ऐसी लेडीज़ को दालचीनी रेगुलर बेसिस पे इस्तेमाल करना चाहिए ताकि उनकी ओवरीज नेचुरली स्टिमुलेट हो सके, नेचुरली अंडा बनाए और रप्चर करे। ये एक एंटीऑक्सीडेंट का काम करता है और जो भी फीमेल्स ट्राई कर रही हैं गर्भ धारण करने के लिए उनको एंटीऑक्सीडेंट रिच फूड आइटम्स खाने की सलाह भी दी जाती है। तो आपके लिए सिनेमन एक बहुत ही अच्छा स्पाइस होगा, बहुत ही अच्छी होम रेमेडी होगी जो आपकी फर्टिलिटी को बढ़ाने में हेल्प करेगी। जिनका वेट ज़्यादा है ये वेट मैनेजमेंट में भी काम करती है। आपको क्या करना है, आपको वन कप वाटर लेना है, पानी लेना है एक कप, उसको बॉइलिंग के लिए रख देना है और उसके अंदर आपको एक छोटा चम्मच, जो चाय का चम्मच होता है वो लेना है, वन टीस्पून लेना है आपको सिनेमन पाउडर। अगर आपके घर में लकड़ी अवेलेबल है यानी स्टिक अवेलेबल है तो आप स्टिक भी यूज़ कर सकते हैं। बस आपको एक चम्मच पाउडर डाल देना है और उसको थ्री टू फोर मिनट के लिए बॉईल करना है और छान के पी लेना है। आप इसको मॉर्निंग में एम्प्टी स्टमक भी ले सकते हैं और आफ्टर ब्रेकफास्ट भी ले सकते हैं, जैसे भी आपको कन्वीनियंट लगे। अगर आपको इसका टेस्ट पसंद ना आए तो आप हाफ टी स्पून या वन टीस्पून रॉ हनी यानी शहद भी ऐड कर सकते हैं। ध्यान रखिए इसमें आप कोई भी शुगर या स्वीटनर ऐड नहीं करेंगे, आप सिर्फ इसके अंदर शहद यानी हनी ही ऐड कर सकते हैं। ये आपको फुल मंथ लेना होता है और ये काफ़ी अच्छा एंटीऑक्सीडेंट है जो गर्भ धारण करने में आपको हेल्प करता है। अब हम बात करते हैं कि पुरुषों को क्या लेना चाहिए। मैंने अपने कई वीडियोस में केसरी कल्प च्यवनप्राश के बारे में बताया है, उसके बेनिफिट्स के बारे में बताया है। जिन भी लोगों को कंसीव करने में दिक्कत आती है, अगर हस्बैंड की रिपोर्ट नॉर्मल भी है तो भी उनको केसरी कल्प च्यवनप्राश ज़रूर इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि इससे आपकी स्पर्म क्वालिटी इंप्रूव होती है। स्पर्म में अगर डैमेज है, मॉर्फोलॉजी में अगर डैमेज है, जैसे हेड या टेल डैमेज है, तो ये उसको भी रिकवर करने में हेल्प करती है। आपको अंदरूनी कोई प्रॉब्लम है, कोई फिजिकल प्रॉब्लम है, जैसे इरेक्टाइल डिसफंक्शन का प्रॉब्लम है, तो भी ये उसमें हेल्प आउट करती है। तो केसरी कल्प च्यवनप्राश वैद्यनाथ का आता है, आपको ये दिन भर में दो बार ज़रूर इस्तेमाल करना है। एक कप मिल्क के अंदर वन टीस्पून केसरी कल्प च्यवनप्राश ऐड करके एक ब्रेकफास्ट और एक डिनर के बाद लेना है फुल मंथ के लिए। जो भी मिल्क नहीं इस्तेमाल करना चाहते वो वाटर के साथ भी ले सकते हैं। एक काफ़ी कारगर नुस्खा है मेल इनफर्टिलिटी को ठीक करने के लिए। और अगर आपको मेल इनफर्टिलिटी नहीं है, आपकी मेडिकल रिपोर्ट नॉर्मल है, तो भी आप उस कंडीशन में ले सकते हैं। ये आपके पावर, आपके स्टेमिना को, आपके लिबिडो को इंक्रीज़ करेगी, कोई साइड इफ़ेक्ट इसके नहीं है। अब हम बात करते हैं कि महिलाओं और पुरुषों को तो हमने दे दिया, लेकिन अब एक इजी कॉन्सेप्शन के लिए क्या करें। तो आपको अगर आपके पीरियड रेगुलर बेसिस पे आते हैं तो आपको पीरियड के दसवें दिन से बीसवें दिन में एक दिन छोड़ के एक दिन ज़रूर ट्राई करना है, यानी अपने हस्बैंड के साथ में रहना है। और जैसे ही आपका कांटेक्ट हो जाता है आपको 25 से 30 मिनट के लिए leg up the wall position करना है। वो इसलिए ताकि आपके हस्बैंड के स्पर्म आपके एग तक इजीली ट्रैवल करके जा सके और फर्टिलाइजेशन हो। हमने यहाँ पे फीमेल को भी तैयार कर लिया, मेल को भी तैयार कर लिया। अब एक इजी कॉन्सेप्शन के लिए ओवुलेशन के डे में ट्राई करने के साथ साथ leg up the wall position करने से आपके गर्भ धारण करने के चांसेस और भी बढ़ जाएंगे। तो ये तीन टिप्स को आपको ज़रूर ट्राई करना है गर्भ धारण करने के लिए। साथ ही में आपको स्ट्रेस फ्री रहना है, डाइट अच्छी रखनी है, ज़्यादातर पत्तेदार सब्जियों को ऐड करना है, फल फ्रूट को ऐड करना है, बाहर का junk food fast food avoid करना है, चीनी और मैदे की चीज़ों से परहेज़ करना है, ज़्यादा स्ट्रेस बिल्कुल नहीं लेना है, योगा एटलीस्ट आपको 20 से 30 मिनट के लिए करना है। ये सारी चीज़ें, ये सारी लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन आपको गर्भधारण करने में काफ़ी हेल्प करेगी। आप सिर्फ ये टिप्स एक महीना फॉलो करके देखिए, डेफिनेटली आप लोग मुझे नीचे कमेंट करने वाले हैं आके कि हमने भी कंसीव कर लिया है। ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर आप लोग भी बहुत सालों से इनफर्टिलिटी फेस कर रहे हैं तो आप यूट्यूब पे HEENA HEALTH और हीना बी हेल्दी दोनों चैनल को फॉलो करिए, ज़रूर आपको सक्सेस मिलेगी, क्योंकि हमारे चैनल से लाखों महिलाओं ने बिना किसी ट्रीटमेंट के कंसीव किया है, जिनको डॉक्टर ने भी ला इलाज करार दे दिया था, ये कह दिया था कि आप कभी माँ नहीं बन सकती, उन लोगों ने भी कंसीव किया है। अगर आप मुझसे पर्सनली कंसल्ट करना चाहते हैं तो आपकी स्क्रीन पे दो नंबर फ्लैश हो रहे हैं और एक ईमेल आईडी भी आ रहा है। इनमें से आप ईमेल आईडी या व्हाट्सएप नंबर पे हमें कांटेक्ट कर सकते हैं और पेड कंसल्टेशन के थ्रू हमसे बात कर सकते हैं। पूरे देश भर से आप मुझसे जुड़ सकते हैं, बात कर सकते हैं और ऑनलाइन कंसल्ट करके ट्रीटमेंट ले सकते हैं। मैं मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।